तो दिन भर की भाग दौड़, पैकिंग और शिफ्टिंग के बाद दीपिका और sohaib देखिए हम लोगों को किचन में। तो sohaib यहाँ पे दीपिका के लिए कुछ स्पेशल बना रहे हैं। dipika pregnant है और उसको बीच बीच में भूख लग जाती है, तो sohaib ने दीपिका को बोला कि आज तुम बैठो और मैं खाना बनाता हूँ। तो यहाँ पे sohaib स्पेशल paneer bhurji बन रही है, जिसके लिए sohaib यहाँ पर प्याज को भून रहे हैं। तो प्याज भून गया है, sohaib दीपिका से भी पूछ रहे हैं कि देखो प्याज ठीक से भुना है कि नहीं। उसके बाद इसमें कुछ मसाले डाल रहे हैं, जैसे कि अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और नमक डाल रहे हैं एकदम प्रॉपर अंदाज में, एकदम परफेक्ट क्वांटिटी में। हल्दी पाउडर डाला है यहाँ पे, और ये पता नहीं उन्होंने बताया नहीं, शायद से जीरा या धनिया पाउडर होगा। तो सारे मसाले डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लिया और इसमें डल रहा है कटे हुए टमाटर। अब इनको भी अच्छे से मिला दिया। अब इसको ढक के छोड़ दिया चार से पाँच मिनट के लिए। अब यहाँ पर sohaib रोटी भी बना रहे हैं। वैसे रोटी नॉर्मली लड़के लोग नहीं बनाते, सब्जी या कुछ तो बना लेते हैं, लेकिन मैं देख के शौक हो गई कि sohaib ने इतना अच्छा रोटी बनाया। हालांकि थोड़ा छोटा-छोटा था, लेकिन एकदम परफेक्टली पतला पतला रोटी है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर रोटी बनाया है। होता है ना कि जेंट्स लोग सब बना लेते हैं, रोटी जो बेलने में होता है ना हालत ख़राब हो जाता है। तो यहाँ sohaib दीपिका से पूछ रहे हैं देखो रोटी पका है कि नहीं, सारा चीज़ एकदम, लेकिन दीपिका से पूछ पूछ के कर रहे हैं। तो रोटी भी उनको बोल दिया दीपिका ने कि, कि हाँ परफेक्ट पका है, तो प्लेट में निकाल दिया। यहाँ पे प्याज और टमाटर जो भून गया था उसमें धनिया पत्ती भी डाल दिया और डाल के उसको अच्छे से भून के फिर से एक बार दीपिका को पूछ लिया कि देख लो ये ठीक से भुना है कि नहीं, कच्चा तो नहीं है। और पनीर जो था उसको अच्छे से तोड़ लिया हाथ से, मतलब उसको कद्दूकस नहीं किया, ग्रेट नहीं किया, बस सिंपली हाथ से तोड़ लिया, तोड़ के उसको भून लिया। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है सब्जी, एकदम बढ़िया, ड्राई भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा लिक्विड ही है, गीला गीला सा लिपटा लिपटा। अब पनीर रेडी है, उसको प्लेट में सर्व कर लिया। और बाकी जो रोटी, जितनी भी रोटी बनाए थे सब उसमें घी लगा लिया बढ़िया से, और रोटी और पनीर की भुर्जी रेडी है। तो दीपिका को स्पेशल ट्रीट दिया जा रहा है, special dinner. तो यहाँ पे दोनों कमरे में बैठे आराम से। और ये जो गर्मी है, इतना गर्मी किचन में हम लोग मतलब दस मिनट के लिए जाते हैं तो एकदम भीग जाते हैं। तो मैं सोच सकती हूँ sohaib का हालत क्या हुआ होगा। और सही में ये क्या बोलते हैं, ये प्यार ही है जो इंसान को कुछ भी करा सकता है, कहीं भी कितना भी गर्मी हो, किसी भी सिचुएशन में सब कुछ करवा सकता है। तो, तो यहाँ पे दोनों हस्बैंड वाइफ आराम से बैठ के paneer bhurji और रोटी खा रहे हैं। तो इन लोगों का जो नए घर में शिफ्टिंग था वो भी मैं आपको दूसरे ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी दूसरे ब्लॉग के साथ। Thank you.